Hello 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 hello, क्या आपको मेरी ध्वनि सुनाई दे रही है? यदि आपको मेरी ध्वनि सुनाई दे रही है तो आप बिल्कुल सही जगह, क्योंकि आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, स्टार्ट किया, कंटिन्यू करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का एक चैप्टर ध्वनि, जिसमें हम बहुत मजेदार बातें हम सीख चुके हैं। ध्वनि का बनना, ध्वनि के बनने के बारे में, ध्वनि का संचरण, ध्वनि के संचरण के बाद ध्वनि से संबंधित कुछ तरंगों के बारे में कि तरंग संचरण माध्यम में किस प्रकार से होता है, ये सारी बातें हम सीख चुके हैं। तो मैं आकाश रवन आपका फिर से स्वागत करता हूं physics wallah के इस यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मैं आकाश आप सभी का physics का टीचर, आप सभी का physics का मेंटर, हर बार की तरह ये क्लास नाइन्थ के प्यारे प्यारे भोले भोले क्यूट क्यूट से बच्चों के लिए लेकर आया है एक बहुत ही प्यारा, लेकर क्या यार, we are at the end of the batch, अब हम खत्म होने वाला है, कुछ ही लेक्चर्स बचे अराउंड, इसका physics का एक और लेक्चर होने वाला है, उसके बाद चैप्टर खत्म। और चैप्टर फिर हम कोशिश करेंगे आपके लिए कुछ और भी चीज़ें लाने की। और जैसा कि क्लास टेंथ के लिए बहुत सारी चीज़ें आप देखते होगे ना, सर क्लास टेंथ के लिए तो ये भी हो रहा है, क्लास टेंथ के लिए तो ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, तो हमारे लिए रुको जरा, सब्र करो, वक्त आने पर सारी चीज़ें आपको कराई जाएगी। तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से physics wallah के इस शानदार, अच्छा ये जो बैच है ना, ये जो बैच है ऐप पर भी है, ये बैच जो है, ये जो यूट्यूब के साथ साथ ऐप पर भी है, तो बिल्कुल बने रहना बढ़िया तरीके से, ठीक है, बिल्कुल बने रहना बढ़िया तरीके से। तो मेरे बच्चों, मैं हूं आकाश रवन, जैसा कि मैं अपना नाम तीन बार ले चुका हूं, ये मेरी एडिटेड फोटो है, कृपया इस फोटो के इस फोटो के मोह में ना जाए, ये मैं रियलिटी में खड़ा हूँ। यहाँ पर मैंने फोटो एडिट कराई थी तो थोड़ा गोरा थोड़ा सा हैंडसम दिख रहा हूँ, लेकिन रियलिटी में आपके सामने खड़ा हुआ हूँ। तो बच्चों, क्या आप सभी को मेरी ध्वनि सुनाई दे रही है? यदि आप सभी को मेरी ध्वनि सुनाई दे रही है तो कृपया कर कमेंट में अंगूठा दिखाएं। हाँ सर, आपकी ध्वनि सुनाई दे रही है, क्योंकि चैप्टर का नाम भी क्या है, ध्वनि। ध्वनि किस प्रकार से बनती है? ध्वनि बनती है कंपन से। आपके गले के अंदर भी किसी प्रकार का कंपन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, जिसके कारण क्या बनती है ध्वनि। ध्वनि एक जगह से दूसरी जगह संचरण करती है माध्यम के कणों की सहायता से। अगर माध्यम नहीं तो ध्वनि का संचरण भी नहीं, बात याद रखना। धोनी की बात नहीं कर रहा हूं मैं, महेंद्र सिंह धोनी की बात, ध्वनि, आवाज, वॉइस, ठीक है, म्यूजिक, नॉइस, ये सब तब भी नहीं सुनाई देंगे जब आप माध्यम नहीं होगा। तो ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता जरूरत है। अगर हम लोग चांद पे प्लॉट ले लें, अगर हम लोग चांद पे बस्ती बना लें, अगर हम लोग मंगल पे प्लॉट ले लें, अगर हम लोग मंगल पे बस्ती बना लें, तो क्या आप सभी को मेरी आवाज सुनाई देगी वहां पर? मतलब नहीं देगी यार, क्यों नहीं सुनाई देगी? वहां पर वायुमंडल नहीं है। जब तक माध्यम नहीं तब तक ध्वनि नहीं, याद रखना, जब तक माध्यम नहीं तब तक ध्वनि नहीं, क्योंकि ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती ही है। क्या आप सभी को मेरी ये आवाज़ पसंद आती है? यदि आप सभी को मेरी आवाज़ पसंद आती है तो शुरू करते हैं हम ये चैप्टर जिसका नाम है ध्वनि। वैसे तो हम इस चैप्टर को पहले पढ़ चुके हैं, एक बार फिर से इस चैप्टर के थोड़ी बहुत बातें मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल घबराना नहीं, ठीक है। तो आज के कौन कौन से चैप्टर्स के टॉपिक होने वाले हैं। पहली बात तो ध्वनि का परावर्तन।
ये परावर्तन शब्द से आप कई बार कई बार कुछ कई चीजें सीख चुके हो। ये परावर्तन शब्द जो है ना, ये परावर्तन कहता है जाके वापस आना। परावर्तन मैं ऐसे याद कराता हूँ यार बच्चों को, क्रिकेट मैच में हम लोग कभी कभी करते हैं, बॉल मिल गई या दीवार पे दी मिला के और दीवार से बॉल टकराकर वापस आ जाती है, अर्थात बॉल का टकराकर वापस आ जाना ही कहलाता है परावर्तन। किसी वस्तु का टकराकर वापस आना क्या कहलाता है परावर्तन। उसके अलावा अनुरणन, अनुरणन के बारे में पढ़ने के लिए हमको पहले परावर्तन सीखना पड़ेगा, उसके बाद सोनार, इन दोनों का एक उपयोग किया जाता है। बहुत विज्ञान में इसका कई जगह उपयोग किया जाता है, इको भी, सोनार का भी इसका बहुत जगह उपयोग किया जाता है। हम लोग करते हैं लंबी लंबी दूरियों का मापन करने के लिए और आ, कोई वस्तु कितनी दूरी पर है उसका मापन करने के लिए इन सब का उपयोग किया जाता है। तो बेटा बड़ा शानदार चैप्टर होने वाला है, बड़ा वैसे चैप्टर तो हम आज का जो लेक्चर है ना इसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें सीखेंगे। अब जिसमें आज की पहली बात है ध्वनि का परावर्तन, ठीक है ना। अब परावर्तन शब्द का मतलब क्या होता है? परावर्तन शब्द का आप लोग एक एक्सपेरिमेंट करके देखना, अपना हाथ ऐसे रखना और बोलना hello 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 hello, तो आपको आपकी आवाज इस नॉर्मल बोलने से ज्यादा तेज सुनाई देगी। हेलो, क्या मुझे मेरी आवाज तेज सुनाई दे रही है? अब धीमी हो गई होगी। हेलो, क्या आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? अब धीमी हो गई होगी। अच्छा, मतलब ये मेरी आवाज मत सुनना, आपकी खुद के साथ करना। तो ध्वनि क्या होता है? परावर्तन। आपको बहुत अच्छी बात बताता हूं, ध्वनि जाती है एक सतह से टकराती और टकराकर वापस आकर आपके कानों में आ जाती है। फिर से मैंने बोल रहा था ना, तो मेरी आवाज जा रही थी और टकराकर पीछे मेरे कानों तक ज्यादा मात्रा में पहुंच रही थी। ध्वनि का परावर्तन ऐसा कभी-कभी होता है, किसी कमरे में हम बोलते हैं ना तो हमें हमारी आवाज तेज सुनाई देती है, ऐसा होता है। पता है क्यों? ध्वनि के परावर्तन के कारण। ध्वनि का परावर्तन मतलब किसी सतह से टकराकर ध्वनि का वापस आ जाना क्या कहलाता है? परावर्तन कहलाता है। परावर्तन शब्द का मतलब ही होता है टकराकर वापस आना। तो आवाज भी, ध्वनि भी किसी सतह से टकराकर वापस आ जाती है और इस घटना को क्या कहते हैं? ध्वनि का परावर्तन। क्या कहते हैं बच्चे? ध्वनि का परावर्तन कहते हैं। इसको क्या कहते हैं बच्चे? प्रकाश की तरह ध्वनि भी किसी कठोर सतह से टकराती है तो वह वापस लौट जाती है, तो ये क्या कहलाता है? ध्वनि का परावर्तन कहलाता है। ये क्या कहलाता है बच्चे? ध्वनि का परावर्तन कहलाता है। अब बेटा देखो, जिस तरह से आपने प्रकाश के परावर्तन के नियम पढ़े होंगे, शायद आपने प्रकाश अभी पढ़ा नहीं होगा क्योंकि हम छोटे-छोटे बच्चे ना, क्लास टेंथ के बच्चे ना, अभी हमने प्रकाश के बारे में पढ़ा नहीं है। मैं आपको बताता हूं, मान लो ये एक कठोर सतह है, कैसी भी सतह हो सकती है, लोहा हो गया, दीवार हो गई, हमारे घर की दीवार भी एक कठोर सतह है, उससे भी थोड़ा बहुत परावर्तन होता है। तो एक ध्वनि जाती है, ध्वनि जाती है और ध्वनि टकराकर वापस आ जाती है, मतलब आवाज गई और आवाज नीचे होकर वापस आ गई। तो ये आवाज जो है ना, ये अभिलंब के सापेक्ष, कितना अभिलंब मतलब जिस सतह से टकरा रही है उससे 90 डिग्री का एक कोण बना दो, वही कहलाएगा अभिलंब। अभिलंब के सापेक्ष जिस कोण पर जाती है ना, उसी कोण पर वापस आ जाती है। मतलब ये प्रकाश के परावर्तन का नियम का, प्रकाश के परावर्तन के नियम को फॉलो करती हुई आती है, ठीक है। तो अर्थात ये जितने कोण पर जाती है उतने कोण पर आ जाती है। उसके अलावा आने वाली ध्वनि, मतलब मैं जो बोल रहा हूँ वो टकराकर वापस आने वाली ध्वनि, आने वाली जो ध्वनि जिसे मैं बोल रहा हूं ना, वो कहते हैं आपतित। आपत्ति लिखा है यहां पर, अरे ऑपरेटर साहब आपतित, ठीक है, आपतित, मैंने इसको येलो में लिख दिया, कृपया कर इसको गलती को इग्नोर करें। आपतित ध्वनि तरंग मतलब आने वाली, सतह से टकराने वाली, परावर्तित ध्वनि तरंग मतलब जो परावर्तित होकर वापस आती है, तथा आपतन बिंदु, इन तीनों के बीच जो अभिलंब खींचते हैं ना, वो एक ही तल में स्थित होते हैं। आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। जो आपतन कोण होता है ना, आने वाला कोण जो होता है ना, वो जाने वाले कोण के, मतलब जिस कोण पर ध्वनि तरंग आ रही है उसी कोण पर ध्वनि तरंग वापस जाएगी। इसका याद रखना। फिर, फिर से बोल रहा हूं, जिस कोण पर ध्वनि तरंग आ रही है उसी कोण पर ध्वनि तरंग वापस जाएगी। इन दोनों बातों को ध्यान रखना। ये बहुत बेसिक से नियम है, ये बहुत बहुत ही बेसिक से। अच्छा, इसका आपने एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देखा हुआ है, कभी आप किसी ऊंची जगह पर गए होगे, पहाड़ पर, मैं तो अक्सर करूं, जैसे पहाड़ पर जाओ तो बोलते हैं हेलो, फिर अपनी आवाज आती है हेलो, ऐसा हुआ होगा, क्या मेले बाबू ने थाना थाया, थोड़ी देर बाद वापस आएगी, क्या मेले बाबू ने थाना थाया, तो ध्वनि जा रही है और टकराकर वापस आ रही है। इसके कुछ नियम होते हैं जिनके बारे में पढ़ाएंगे। तो ध्वनि का परावर्तन क्या है, ध्वनि गई वहां पर इतनी सारी ऊंचाई पर जो पहाड़ थे ना, उन पहाड़ से टकरा कर। अच्छा, इसके अलावा आपने ये शरारत कभी की होगी, कभी बम फोड़ा होगा किसी रूम के अंदर, ठीक है, मतलब छोटा रूम नहीं, थोड़ा बड़ा बड़ा सा हॉल जिसमें जिसकी लंबाई करीबन 20 मीटर हो, तो जब आप बम फोड़ते हो ना तो आपके धमाके की आवाज 2-3 बार आती है, आपके बम के धमाके की आवाज। अच्छा, बादल गरजते हैं ना तो वहां भी कुछ ना कुछ ध्वनि का परिवर्तन होता है। आसमान से जब एयरप्लेन जाता है तो कितनी खतरनाक आवाज आती है, लेकिन आपके सामने एयरप्लेन खड़ा होता है ना, आपको पता भी नहीं चलता इतनी, क्योंकि ये सब ध्वनि के परावर्तन के कारण अपने मान को बहुत ज्यादा बढ़ा लेते हैं, ठीक है। तो ध्वनि का परावर्तन मतलब किसी सतह से टकराकर ध्वनि का वापस आ जाना क्या कहलाता है, ध्वनि का परावर्तन। अब भाई साहब ध्वनि के परावर्तन के उपयोग क्यों किए जाते हैं? ध्वनि के परावर्तन का उपयोग क्यों? ध्वनि के परावर्तन के आधार पर ही कुछ कुछ मेगाफोन, लाउड स्पीकर, हॉर्न और तुरही और शहनाई इन प्रकार से बनाए जाते हैं कि वो ध्वनि को सभी दिशाओं में फैलाएं। आप देखना, आपने पीपल पुंगी तो बजाई होगी, मैं तो उसे पुंगी कहता हूं यार, है ना, पुंगी, हॉर्न, ठीक है। हॉर्न का जो शेप होता है ना कुछ इस तरह से होता है ना, ऐसी स्ट्रेट रॉड होती है और इस तरह से होता है और इस तरह से होता है ताकि वो प्रकाश को चारों दिशा में फैलाएं। अगर प्रकाश एक दिशा में जाएगा तो वहां से टकराकर वापस आने की संभावना बढ़ जाती है। इस कारण से जो हॉर्न, तुरई, तुरई मतलब जो अपन शादी वादी में खंभों पे लगाते हैं ना, मैंने तो झांकी वांकी बहुत लगाई हुई है उसमें बहुत जगह लगाई हुई है, तो तुरई और शहनाई, शहनाई तो भाई बजी होगी किसी न किसी के आसपास में, जिसमें आपने शादी में खूब पनीर ढूंढ ढूंढ के खाया होगा, जिसमें आपने खूब खाना खाया होगा, तो तुरई और शहनाई इन सब का आकार इस तरह से बनाया जाता है। उसके अलावा ये इस प्रकार से क्यों बनाए जाते हैं? ताकि ये सभी दिशाओं में ध्वनि को फैला सके, चारों दिशाओं में, ठीक है। अब बेटा देखो आगे, इन सभी यंत्रों में शंक्वाकार भाग, शंक्वाकार मतलब आगे का शंक्वाकार भाग ध्वनि तरंगों को बाहर बार दर बार परिवर्तित करके श्रोताओं की ओर भेजता है, मतलब बार बार परिवर्तित होता है इसके अंदर ही, टुंग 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 परिवर्तित होकर आपके कान तक पहुंचता है, ठीक है ना। इस प्रकार क्या होता है, जब ये अंदर ही बार बार, अंदर ही बार बार परावर्तित हो रहा है तो इसके कारण ध्वनि की आयाम बढ़ जाता है, ध्वनि का आयाम मतलब ध्वनि की वैल्यू बढ़ जाती है, आवाज की वैल्यू बढ़ जाती है, जिसके कारण ध्वनि की प्रबलता बन जाती है। अच्छा, आप घर के अंदर स्पीकर बॉक्स बजाते हो, डीजे बजाते हो, डीजे वाले बाबू मेरा गाना बजाते बजाते हो, साउंड सिस्टम बजाते हो, आसपास के कमी कमी लोगों को आवाज आती है, लेकिन आप एक तुरई बजा दो छत पर ले जाकर, अरे घर के कमरे के अंदर तुरई सुन नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि तुरई का आकार इस प्रकार से बनाया गया है ताकि वो आयाम को बढ़ा दे, एम्पलीट्यूड को बढ़ा दे, और एम्पलीट्यूड को बढ़ा दे तो ध्वनि की प्रबलता भी बढ़ जाए, ठीक है। इसी ये एक्सपेरिमेंट आप क्यों लगाए जाते हैं यार, जब तुरई वगैरह, तुरैयां वगैरह क्यों लगाई जाती हैं, क्यों इस तरह की शहनाई का शेप ये होता है? ताकि इसकी आवाज थोड़ी लाउड हो जाए, इसकी प्रबलता थोड़ी सी क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, क्योंकि यहां पर ध्वनि के परावर्तन के नियम का उपयोग बार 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 किया जा रहा है। अब भाई साहब आगे बढ़ते हैं, बड़ी अच्छी बात है। अब प्रतिध्वनि, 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 रिपीट ध्वनि, रिपीट ध्वनि, रिपीट ध्वनि, आवाज का बार बार सुनाई देना, एक ही आवाज का। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको एग्जांपल दिया था, पहाड़ी एरिया में गए होगे, बोला होगा हेलो, थोड़ी देर बाद आवाज आती है हेलो, ऐसे हो जाती ना, हेलो बाबू, थोड़ी देर बाद आवाज आती है हेलो बाबू, ऐसी आवाज आती है ना। ये होता है प्रतिध्वनि, ठीक है। क्या कहते हैं? प्रतिध्वनि। अब क्या होता है, किसी भी सतह से गई ध्वनि और टकराकर वापस आई, तो हमने जो बोला था हमारी आवाज तो हमें बढ़िया सुनाई दी, लेकिन जब ये ध्वनि टकराकर वापस आई ना तो ये कहलाती है प्रतिध्वनि। तो जिसके कारण एक ही आवाज हमें दो बार सुनाई देती है, हो सकता है दो से ज्यादा भी सुनाई दे, लेकिन हम कम से कम दो बार बात करते हैं। आपने इस फिनोमेना का कहीं ना कहीं देखा होगा, पर आप ऊंची जगहों पर जाते हो, बड़ी जगहों पर जाते हो ना, तो ये अक्सर होता है। प्रतिध्वनि एक ऐसा फिनोमेना है जिसमें एक ध्वनि तरंग को बार-बार सुनने का मौका आपको मिलता है। वैसे शादियों में आजकल होता है, या फिर कहीं पर, अ, कहीं पर ऐसी जगह होती है, ये ऐसा सुना होगा, जो भरा नहीं है भावों से, भावों से, भावों से, भावों से, ऐसा होता है ना, जो भरा नहीं है भावों से, भावों से, भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, रसधार नहीं, रसधार नहीं, वही है प्रतिध्वनि, मतलब बार बार आवाज का सुनना, ठीक है। फिर से, जो भरा नहीं है भावों से, भावों से, भावों से, बहती जिसमें रसधार नहीं, रसधार नहीं है, वो हृदय नहीं, वो पत्थर है, पत्थर है, पत्थर, जिसमें pw से प्यार नहीं, प्यार नहीं, प्यार नहीं। तो प्रतिध्वनि एक ही आवाज को बार बार सुनाना कहलाता है प्रतिध्वनि। अब प्रतिध्वनि कैसे सुनाई देती है? अब देखो बेटा, जो आवाज हम बोले हैं ना, जो आवाज हम बोले हैं ना, सुनना बड़ी अच्छी बात है, जो आवाज हम बोले हैं ना, उसके अलावा जो दूसरी आवाज होगी ना, वो हमको तभी सुनाई देगी जब पहली आवाज और दूसरी आवाज के बीच कम से कम कितने डिग्री का अंतर हो, कम से कम जीरो दशमलव एक, ठीक है ना, जीरो दशमलव एक सेकंड का समय अंतराल होना चाहिए। अर्थात एक आवाज और दूसरी आवाज को सुनने के लिए हमारा जो कान है ना वो भी टाइम लेता है, है ना, एक साथ बोल दो कि नहीं। तो अगर मैंने बोला है, सुनना मेरी बात को, अगर मैंने बोला है हेलो, तो टकराकर मेरे पास कितनी देर बाद आना चाहिए, जीरो वन सेकंड के बाद। अगर वो जीरो पॉइंट वन सेकंड से कम समय में मेरे पास आ गया, मैं आपको बताता हूं भाई साहब, ये दीवार है, यहां पर ये खड़े हुए हैं हम, ठीक है, हम चिल्लाते हैं हेलो बच्चों, ठीक है, हमने क्या बोला, हेलो बच्चों, ठीक है। अब ये आवाज गई टकराती हुई, ठीक है, हमारे पास आई कितनी देर में, 0.0 सेकंड में, मतलब गई और आई, हमको नहीं सुनाई देगी, हमको एक ही आवाज सुनाई देगी। लेकिन अगर ये आवाज 0.1 सेकंड से ज्यादा देर बाद आएगी, ये गई हेलो बच्चों और वापस टकराकर 0.1 सेकंड से ज्यादा देर बाद आएगी, मतलब 0.2 सेकंड पर भी आ गई, तो हमको अपनी ही आवाज दो बार सुनाई देगी। इसका एक नियम होता है कि ये जो बोलने वाला, बोलने वाला है, बोलने वाला मतलब जो बोल रहा है, जो कि भाषण दे रहा है, जैसे मैं दे रहा हूं, भाषण दे रहा है, और ये जो दीवार है, इसके दीवार के बीच की दूरी 17 मीटर होना चाहिए, 17 मीटर से ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि जो वायु है, वायु में सामान्य वायु की बात, जो ध्वनि की आवाज होती है, कृपया कर पुराने लेक्चर को याद करें, मैंने आपको बताया था कि ध्वनि की आवाज 320 से लेकर 340 मीटर पर सेकंड के आसपास हो सकती है। अगर आपको ये आवाज पसंद आई है तो मैं आपको कहीं ना कहीं जरूर मिलूंगा। तो ये प्रतिध्वनि सुनने की दो शर्तें हैं बबुआ। पहली शर्त है जीरो दशमलव एक सेकंड का अंतराल हो ही ना चाहिए। दूसरी शर्त क्या है? दूसरी शर्त यह है कि सत्रह मीटर, सत्रह मीटर। अब यार तीसरी शर्त एक बहुत अच्छी बात है, मान लो आप रजाई के अंदर मुंह रख के बोलते हो तो आवाज बाहर ही नहीं जाएगी, क्योंकि रजाई ने वायु आप, आपकी ध्वनि को क्या कर दिया, अवशोषित कर लिया। तो जो परावर्तक पृष्ठ है वो परावर्तक पृष्ठ ऐसा होना चाहिए जैसे ईंट की दीवार, जैसे पहाड़, ताकि वो आवाज को अवशोषित ना करे। आप जो बोल रहे हो ना उसको वो खुद ही सोख लेगा, उसको खुद ही वो भर लेगा, तो तुमको कैसे सुनाई देगा। एक सेकंड बच्चा, पानी पीने का समय दोगे या नहीं? हमको दे दिया, माफ कीजिएगा, ठीक है। तो बेटा देखो, अगर किसी मुलायम सतह जैसे रजाई पे के पास मुलायम सतह की बात करोगे, ध्वनि अवशोषित हो जाएगा। पता है स्टूडियो वगैरह होते हैं ना, उधर पर चारों तरफ सीट्स लगाई जाती हैं, सीट्स मुलायम होती हैं, मुलायम सीट्स होती है ना, ध्वनि को अवशोषित कर लेती है, ध्वनि को अपने अंदर भर लेती हैं, ठीक है। तो इसी वजह से, इसी वजह से मुलायम सीट्स लगाई जाती हैं ताकि ध्वनि क्या हो जाए, अवशोषित हो जाए। आगे बढ़ते हैं, बढ़िया सी बात थी, मजेदार सी बात थी। अब अनुरणन, अनुरणन, ठीक है, अनुरणन क्या होता है इसके बारे में हम समझेंगे। अब यार ऐसा अक्सर होता है, मैं यार अक्सर स्टेज स्टेज पे जाता रहता हूँ, मेरा स्टेज स्टेज पे बोलने का बड़ा लंबा अनुभव है, मैं स्टेज वगैरह पे बड़ा मतलब ऐसे नहीं बोलता कि भाषण दे रहा हूँ, मतलब वो एंकरिंग टाइप के, तो जाता हूँ ना, एक बड़ी शानदार सी बात है, स्टेज अक्सर सत्रह मीटर से बड़े होते हैं। तो मैंने बोला तो आप सभी का स्वागत है इस महान से आयोजन में, जिसमें मैं आकाश श्रवण आप सभी के लिए आज का सेवक, जो आज के सभी कार्यों से आप सभी को आप, आप सभी को इससे अवगत कराएगा। ठीक है, ये सारी बातें मैंने बोली। अब जो हॉल था वो 20 मीटर लंबा, अब मुझे मेरी आवाज सुनाई देने लगेगी, मेरी आवाज सुनाई देने लगेगी। और एक बार नहीं, एक बार आवाज गई सुनाई, एक बार फिर आई सुनाई दी, एक बार फिर जाएगी, एक बार फिर आएगी, तो ऐसे तो मेरी आवाज वहीं गूंजती रहेगी। मेरी भाई साहब वहीं माना थोड़ी देर बाद गायब हो जाएगी, लेकिन उसके जो एम्पलीट्यूड है वो कम हो जाएंगे, लेकिन सुनाई तो देगी ना। तो मैं जो बोल रहा हूं मेरी आवाज में ही शोर होने लगेगा, मेरी ही आवाज तीन चार आवाजें मिलकर आएंगी। तो यार ये कहलाता है अनुरण। किसी बड़े हॉल में आवाज का टकराना टकराना टकराना, बार बार टकराना, बार बार टकराना, बार बार टकराना, बार बार टकराना, किसी बड़े हॉल में कॉमनली होता है। इस घटना को क्या कहते हैं? अनुरणन। अनुरणन। हॉल की दीवारों, छत या फर्श से बार बार परावर्तन के कारण ध्वनि का बने रहना अनुरणन कहलाता है। अगर ये बहुत अधिक लंबा हो जाता है ना तो ध्वनि धुंधली, धुंधली का मतलब यार बहुत सारे शोर हो जाते हैं, विकृत तथा भ्रामक हो जाती है। कभी आपने भ्रामक आवाजें सुनी होंगी, भ्रामक डरावनी, ठीक है। तो अगर ध्वनि, हम वो आवाज बनाते हैं ना, मैं बनाता हूं ऐसी आवाज, अभी नहीं डर जाओगे आप लोग, ठीक है। तो आ, वो कैसे बनाते हैं? अनुरण, आवाज खतरनाक। अच्छा आप कभी एक मिनट फील करना, जब बादल बादल गरजते हैं तो आवाज इतनी खतरनाक क्यों होती है? पता है वहां पर यही होता है, बार बार मल्टीपल परावर्तन होता है, बार बार मल्टीपल परावर्तन के कारण वो आवाज बहुत भ्रामक हो जाती है, बहुत विकृत हो जाती है और बहुत धुंधली, हमें समझ नहीं आता, गड़ हो जाता है, बस गड़ हो के जाता है, हुआ क्या ही समझ नहीं आता, ठीक है। तो वो फिनोमिना क्या कहलाता है? अनुरण। अब अनुरण को कम कैसे करें सर? आप हॉल में जो बोल रहे हो, हमें तो आपकी आवाज ही, आप बोल एक बार रहे हो लेकिन आवाज बार बार सुनाई दे रही है, हम उसको कम कैसे करें? तो इससे करने के लिए आप देखना, कभी ना किसी ऑडिटोरियम में गए होगा, कभी ना कभी किसी ऑडिटोरियम में, अरे मूवी हॉल में गए होगे ना आप, अगर मूवी हॉल में जाओगे ना बेटा, याद रखना, ठीक है। अब देखना आप सीट बेल्ट, सीट बेल्ट की बात कर रहा हूं, सीट जो रहती है ना मूवी हॉल की, वो हमेशा ऐसे मटेरियल की बनाई जाती है जो वायु को, जो सॉरी ध्वनि को अवशोषित कर ले, सख्त नरम नरम सी सीट बनाते हैं, काहे के लिए? ताकि जो एक्स्ट्रा ध्वनि बन रही है उसे वो अवशोषित करे। उसके अलावा फर्श पर कालीन बिछाए जाते हैं, क्यों? मुलायम सतह चाहिए ना, मुलायम सतह चाहिए। मुलायम सतह क्या करती है? ध्वनि को अवशोषित कर। इसके अलावा जो खिड़कियां होती हैं, दरवाजे होते हैं, इन पर पर्दे भारी, आपके घरों के पर्दे, मेरे पास रखा नहीं है, नहीं तो आपके घरों के जो पर्दे होंगे ना वो हल्के फुल्के होंगे, मतलब वेट में बहुत हल्के होंगे। लेकिन अगर आप किसी हॉल में जाओगे ना, वहां के पर्दे बहुत भारी लगाए जाते हैं। क्यों लगाए जाते हैं भारी? ताकि अधिक से अधिक एक्स्ट्रा आवाज को वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लें, अधिक से अधिक जो एक्स्ट्रा की आवाज आ रही है ना उसे अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लें। इसके अलावा कुछ और आजकल डिवाइसेज आती हैं, जैसे छत पर, दीवारों पर संपीड़ित फाइबर बोर्ड से बने पैनल, पैनल लगाए जाते हैं अलग से, ठीक है ना, ताकि वो ध्वनि को अवशोषित करे। कुछ ऐसे पैनल आते हैं, आर्टिफिशियल पैनल आते हैं जो अक्सर स्टूडियो वगैरह में लगाए जाते हैं, अक्सर ऐसी जगह पर लगाए जाते हैं जहां पर ध्वनि का अनुरणन हो सकता है, जहां पर आपकी आवाज बार बार रिपीटेड सुनाई दे सकती है, जो बड़े बड़े हॉल्स में। आप कभी किसी मूवी हॉल में जाओ ना, आप देखना मूवी हॉल के आजकल तो बहुत ज्यादा हाई टेक्नोलॉजी है, मूवी हॉल की हॉल की दीवारों पर कुछ अलग अलग टाइप के डिजाइन बनाए जाते हैं, उन डिजाइन के अंदर फाइबर पैनल लगे होते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा आवाज आपको आएगी ना, उस आवाज को क्या कर लेगा, वो एब्जॉर्ब कर लेगा, उस आवाज को सोख लेगा। तो आपके सामने जो एक्टर डायलॉग बोल रहा है ना, वो एक ही बार सुनाई देगा। अगर ये बोर्ड ना लगाए ना तो आपको पूरी मूवी में समझ ही ना आए, बस आप देखने जा रहे हो कोई सी कार्टून मूवी और इस आवाज ऐसी हो जाएगी जैसे हॉरर मूवी देख के आ रहे हो। तो इसलिए वहां पर वायु से जो हमारी जो हवा है, हवा के जरिए जो ध्वनि जा रही है ना, उसको अवशोषित करने के लिए इन सभी उपायों का करना बहुत आवश्यक होता है। नहीं तो बेवजह कॉमेडी मूवी देख रहे होगे और आवाज ऐसी आ रही होगी, डर रहे होगे, सर डर लग रहा है, इसलिए, ठीक है, इसलिए ओके। अब भैया सर आपने तो अभी प्रतिध्वनि भी बताया था, प्रतिध्वनि इको है ना, और रिवर्बरेशन है ना, आ, मतलब अनुरणन, ठीक है। अब इको क्या होता है? एक सतह से टकराकर वापस आ जाना इको, एक आवाज का एक बार से दोबारा सुनना इको, ठीक है। लेकिन अगर वही आवाज बार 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 सुनाई दे रही है तो अनुरणन, ठीक है। सामान्यतः इको जो होता है एक ही बार होता है ना। देखो ध्वनि तरंग के परावर्तन के कारण ध्वनि के दोहराव को ही प्रतिध्वनि कहते हैं। मतलब एक बार ध्वनि का परावर्तन हो गया, खत्म कहानी, एक बार हो गया ध्वनि का परावर्तन, खत्म कहानी। लेकिन यदि यही बड़ी बड़ी बड़े बड़े हॉल में छत, दीवारों तथा फर्श से ध्वनि के बार बार ध्वनि का स्थायित्व, ध्वनि के बार बार परावर्तन होता है, तो उस स्थिति में क्या कहता है, अनुरणन होते हैं। अब बेटा देखो, प्रतिध्वनि एक बड़े खाली हॉल में उत्पन्न हो सकती है, ध्वनि का बार बार परावर्तन नहीं होता, ध्वनि स्थायी भी नहीं होती। मतलब यार एक बार सुनाई दी बात खत्म, एक बार सुनाई दी बात खत्म, बार बार दिक्कत नहीं है, एक बार सुना बात खत्म। लेकिन अगर आप बात करो अनुरणन की, तो अनुरणन के कारण ध्वनि ज्यादा लंबी होती है, ध्वनि ज्यादा लंबी होती है, धुंधली होती है, विकृत होती है और भ्रामक होती है, है ना। अनुरणन के कारण ज्यादा, मतलब यार बार बार सुनाई देगी ना हमें वही आवाज, समझ रहे हो, डर जाओगे, डर जाओगे, क्योंकि ध्वनि भ्रामक हो जाती है। अरे बादल का गरजना सुना ही होगा, ऐसा कोई नहीं है इस क्लास में जिसने बादल के गरजने को नहीं सुना। सुना होगा ना, अच्छी तरह से सुना ही होगा। अगर आपने अच्छी तरह से बादल का गरजना है तो अब बताओ, अब बेटा मानव के सुनने की एक क्षमता होती है जिसे बोलते हैं श्रव्य क्षमता। फिर से मानव के सुनने की एक क्षमता होती है जिसे बोलते हैं श्रव्य संख्या, और ये होती है 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक। मैं इसका मान लिख देता हूं कितनी होती है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक, अर्थात 20,000 हर्ट्ज तक। तो मानव के सुनने की जो क्षमता है वो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक होती है। तो बेटा क्या तुम 20 हर्ट्ज से कम की आवाज सुन सकते हो? नहीं, क्योंकि अश्रव्य है। अरे हम नहीं सुन सकते। कुछ जानवरों के पास, कुछ जीव जंतु, कुछ जो कीट पतंगे होते हैं, उनके पास ये क्षमता होती है कि वो सुन सकते हैं। हम नहीं सुन सकते। क्या हम कीट पतंगे हैं? नहीं, हम तो मनुष्य हैं। तो मनुष्य ये आवाज़ नहीं सुन सकता। अच्छा इससे ज़्यादा की आवाज़ भी नहीं, इससे ज़्यादा की आवाज़ हमें दिक्कत दे देगी बाबा, याद रखना। तो हमारी जो श्रव्य क्षमता है बीस हर्ट्ज से लेकर बीस किलो हर्ट्ज तक, मतलब आपको बीस हर्ट्ज की आवृत्ति की ध्वनि बढ़िया सुनाई देगी, क्योंकि श्रव्य ध्वनि होगी, मतलब 20 और बीस हजार हर्ट्ज तक की सुनाई देगी, ऐसे कम इससे ज्यादा। अच्छा, ये एक अनुमानित मान है, ये एक एवरेज मान है, हो सकता है आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मिल, मान मिल जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो बेटा, ध्यान से सुनना। अब यार 20 हर्ट्ज से नीचे की जो आवाज थी वो अश्रव्य ध्वनि थी, और 20,000 हर्ट्ज से ज्यादा की जो ध्वनि है इसे पराश्रव्य ध्वनि या पराध्वनि भी कहते हैं, ठीक है ना। अब ये पराध्वनि कॉमनली डॉल्फिन्स, डॉग्स, कुत्ते, चमगादड़, है ना, शिंगुमार तथा चूहे, इन सबको सुन, हम नहीं सुन सकते यार, है ना। डॉल्फिन जो होती है ना, इसका बहुत उपयोग करती है। डॉल्फिन को पानी के अंदर जाती है, वो अपने में से कुछ वॉइस निकालती है, वॉइस रिफ्लेक्ट होकर वापस आती है, तो वो इस, इसका कई कई बार उपयोग करती है। चमगादड़ है जिसको कई जगहों पर चमगादड़ को दिखाई नहीं, लेकिन फिर भी वो जाती है, जब सामने कोई ऑब्स्टिकल होता है उससे पहले ही वो मुड़ जाती है। सामने कोई दीवार आने वाली होती है, सामने कोई पेड़ आने वाला होता है, सामने कोई शिकारी आने वाला होता है, तो वो कुछ एक आवाज निकालती है जिसे वही सुन पाती है। आवाज टकराकर वापस आती है, तो इससे उसके दिमाग में ना जाने ईश्वर ने कौन सा कैलकुलेटर लगाया हुआ है। डॉल्फिन हो गए, चमगादड़ हो गए, शिंगुमार हो गए, चूहे हो गए, सामने आने वाली दिक्कत को वो पहले ही भांप जाते हैं। डॉल्फिन हो गए, जैसे वो अपने में से एक आवाज निकालती है, उस आवाज को तो मैं निकाल नहीं सकता यहाँ पर, तो वो आवाज जाती है, टकराकर वापस आ जाती है, जिससे वो अनुमान लगाती है कि कितनी दूरी पर दिक्कत है, कितनी दूरी पर पहाड़ है, कितनी दूरी पर कोई शिकारी खड़ा हुआ है, तो वहां से मुड़ जाती है और इसी से वो अपने आप को बचाती है, ठीक है। तो ये आ, कुत्ते तथा चूहे पराध्वनि उत्पन्न कर सकते हैं जिसे हम तो नहीं सुन सकते। अब सर पराध्वनि का उपयोग हम कैसे कर सकते हैं, है ना। अच्छा देखो, आजकल विज्ञान जो है ना बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट है। हम विज्ञान के हर एक कॉन्सेप्ट का यूज प्राकृतिक से लिए गए हर एक कॉन्सेप्ट का यूज हम हमारी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं करते हैं। तो उसी तरह से हम इसका भी उपयोग करते हैं। इसका हम उपयोग करते हैं सोनार में। आपने नाम कभी ना कभी सुना होगा। सोनार का पूरा नाम होता है sound नेविगेशन एंड रेंजिंग। फिर से सोनार का पूरा नाम क्या होता है? Sound navigation and ranging. तो सोनार कॉमनली, सोनार कॉमनली हम आर्मी में भी उपयोग करते हैं, हम एयरफोर्स में भी कहीं ना कहीं इनका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग कैसे किया जाता है? अगेन वही तरीका, दूर ध्वनि गई और टकराकर वापस कितनी देर में आई, उस समय अंतराल की गणना कर कर हम दूरी का आराम से निकाल। आपने कई मूवी में देखा गया, कभी कई मूवी में देखा होगा, कई भी जो military bases, navy bases, air force bases जो मूवी होती है ना, सोनार का उपयोग करते हैं, वहां दिखाया जाता है। मैंने कई मूवी में देखा, आप कभी देखो ना, उसमें ध्यान देना। तो सोनार का पूरा नाम क्या होता है, फिर से मैं लिख रहा हूं, सोनार का पूरा नाम होता है sound नेविगेशन एंड रेंजिंग। वैसे ऊपर लिखा हुआ है तो मैं इसी को हाईलाइट कर देता हूं, sound नेविगेशन एंड रेंजिंग। इसकी सहायता से इसका उपयोग कहां किया जाता है? इसकी सहायता से हम बहुत से ऐसे काम करते हैं जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हो। तो सोनार एक ऐसी युक्ति है, वैसे सोनार एक ऐसी युक्ति है जैसे आपने सुना होगा पनडुब्बियां होती हैं, है ना, युद्ध के टाइम में, वॉर के टाइम में पनडुब्बियां नीचे होती हैं। अब जब पनडुब्बियां नीचे हैं उन पर हमले भी होते हैं, युद्ध के टाइम में, वॉर के टाइम हमला भी होता है, या फिर अगर हमला नहीं होता पनडुब्बी जा रही है नीचे, गहराई के अंदर पहाड़ है, हमें क्या पता गहराई के अंदर पहाड़ है, गहराई के अंदर शार्क मछली है, गहराई के अंदर व्हेल मछली है। तो अब इस गहराई के अंदर हमें दिखाई तो दे नहीं रहा, इतनी गहराई में प्रकाश पहुंच ही नहीं पाता। जब गहराई के अंदर हमें दिखाई नहीं दे रहा तो हम कैसे दूरी पर आगे आने वाली दिक्कत का पता कैसे लगाएं? तो वहां पर उपयोग किया जाता है सोनार का। वही सोनार प्रकाश के परावर्तन के, सॉरी, ध्वनि के परावर्तन वाले नियम पर आधारित है। ध्वनि जाएगी और टकराकर वापस आएगी। ध्वनि की गति हमको पता है जल में कितनी होती है, और उसी गति से गई और उसी गति से वापस आई, अर्थात डी दूरी गई और टू डी, टू डी दूरी कुल तय की, डी गई और डी वापस आई। अब इस कुल दूरी को तय करने में जो समय लगा है ना, उस समय की गणना हम करते हैं, और समय की गणना जब हम करते हैं तो हम पता लगाते हैं कितनी दूरी पर ऑब्स्टिकल है, कितनी दूरी पर देखा। हम इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे ना बेटा, तब मैं आपको ये बातें बताऊंगा, ठीक है। तो सोनार का उपयोग आज की लाइफ में बहुत ज्यादा किया जाता है, बहुत ज्यादा इसका उपयोग किया जाता है बच्चा, याद रखना। तो सोनार आज के टाइम की एक बहुत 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 मॉडर्नाइज टेक्निक है। अच्छा, सोनार ऑलरेडी, ये अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि डॉल्फिन, चमगादड़, ये सब ऑलरेडी सोनार के ही एक तरीके का उपयोग करते थे, ठीक है, जिसके कारण आगे क्या दिक्कत है, आगे क्या परेशानी है, उसका ये पता लगा लेते थे। जब ये कर लेते तो हम पीछे क्यों रहें। तो भाई साहब, ठीक है, अब सोनार की कार्यविधि कैसी होती है? सोनार की कार्यविधि समझने के लिए आपको एक छोटा सा ब्लॉक डायग्राम समझना पड़ेगा। सोनार की कार्यविधि को समझने के लिए आपको छोटा सा, ये है सेंडर, ठीक है, जैसे ट्रांसमीटर भी बोलते हैं, जैसे हिंदी में बोलते हैं प्रेषित, ठीक है। प्रेषित क्या करता है, एक प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करता है और ध्वनि जाती है, ठीक है। ध्वनि गई, ठीक है, ध्वनि ने मानो कितनी दूरी तय करी, डी दूरी, और टकराकर कहां गई बच्चा, वापस। और वापस पता लगाने के लिए एक संसूचक लगा होता है, ठीक है ना, संसूचक लगा होता है। तो प्रेषित ने ध्वनि छोड़ी और संसूचक ने क्या करी, वापस दी, ठीक है। अब वायु, वायु में बात करें तो वायु में अराउंड इसकी जो चाल होती है 320 से 340 के, जल की बात करें तो 1440 के आसपास होती है, है ना। तो हमें गति पता है, हम दूरी का पता लगाना चाहते हैं, तो प्रेषित और वापस आने में, सेंड करने और रिसीव करने के बीच के समय का अंतर हमें निकाल लेते हैं। तो बेटा देखो, हम जानते हैं वेग बराबर दूरी बटे समय, वेग बराबर बच्चा क्या, दूरी बटे समय। अब वेग तो हमें पता है, है ना, स्पीड जो भी होगी ध्वनि की, दूरी कितनी हो जाएगी यहां पर, दूरी हो जाएगी टू डी और समय कितना हो जाएगा बच्चा टी। तो एस बाय, है ना, टू और यहाँ पर क्या बच्चा टी, ठीक है। इस सूत्र का उपयोग आप वक्त आने के अनुसार करोगे, ठीक है ना। हम न्यूमेरिकल की क्लास में डिटेल में इसके बारे में पढ़ेंगे और अभी आगे भी इस सूत्र को लिखा गया है, वहां पर याद रखना, ठीक है। वैसे इसी सूत्र वेग बराबर दूरी बटे समय, आ, मतलब वैसे तो यहाँ पर विस्थापन लगा दें तो और ज्यादा अच्छा लगेगा, वरना लोग कहें सर आपने तो यहाँ वेग बराबर लो भाई साहब विस्थापन बटे समय, एक और फॉर्मूला लिख देता हूं, ठीक है, दूरी बराबर लो और अच्छे से लिख देता हूं पूरी बातें, चाल बराबर दूरी बटे समय, आपको दूरी निकालना है ना, ठीक है, दूरी निकालना है ना, दूरी निकालना है ना, तो कैसे निकालोगे, आप दिमाग लगाना है यहाँ पर, ठीक है। तो सोनार की कार्यविधि बेसिकली कैसे, सोनार में एक सेंडर होता है, एक प्रेषक होता है और एक संसूचक होता है, है ना, जो कॉमनली जहाज की तली में लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है, तली गहराई में ही तो लगाया जाएगा, ठीक है। अब देखो प्रेषित पराध्वनि तरंगे उत्पन्न करके प्रेषित करता है, पराध्वनि तरंगे जो कि हम नहीं सुन सकते, ठीक है, ऐसी ध्वनि की तरंगे हम नहीं सुन सकते, इस आवृत्ति की तरंगे जो हम नहीं सुन सकते। अब ये टकराकर, ये तरंगे पानी में भी चलती हैं और किसी पिंड से टकराकर परिवर्तित होकर संसूचक द्वारा ग्रहण कर ली जाती है और विद्युत संकेतों में बदल दी जाती है। मतलब ये पता लगाता है कि कितनी दूरी पर, कितनी दूरी पर कोई ऑब्स्टिकल, कोई दिक्कत है, इसे पता लगाने के लिए हम एक टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, that is सोनार, ठीक है। अब सोनार की कार्यविधि, ठीक है, ये मैंने आपको सूत्र बताया था थोड़ी देर पहले, वही सूत्र है कि पराध्वनि तरंगे समा, ठीक है, इस समय का आधा समय पराध, ठीक है। अब अच्छा देखो, जो समय लगा ना, एक बार प्रकाश जो ध्वनि तरंग गई और ध्वनि तरंग आई, तो जाने में भी उतना समय और आने में भी उतना समय, तो उसका आधा समय काउंट करते हैं, उसका आधा समय काउंट करते हैं। तो बेटा देखो, इस सूत्र से आप डी का मान निकाल सकते हो, दूरी का मान निकाला ना, इस सूत्र से आप क्या निकाल सकते हो, डी का मान। मैंने इस बात को इससे पहले समझाया हुआ है, तो इस सूत्र की सहायता से आप डी का मान आराम से और इजी वे में निकाल सकते हो। कृपया कर अब सोनार के उपयोग, सोनार अभी मैंने कुछ देर पहले बताया था बेटा, सोनार का उपयोग कहाँ किया जाता है। सोनार का उपयोग समुद्र तल की गहराई नापने के लिए किया जाता है, जल के नीचे चट्टानों, ठीक है, घाटियों, पनडुब्बी, है ना, हिम, हिम मतलब हिम क्रीम मतलब आइसक्रीम वाला हिम नहीं, मतलब इसका मतलब बर्फीली जगहों पर तथा डूबे हुए जहाज का पता लगाने के लिए किया जाता है। आजकल बहुत जगह इसका उपयोग किया जाता है बच्चे, आजकल बहुत सी सारी जगह इसका उपयोग किया जाता है। तो बेटा इसी के साथ आज की ये क्लास समाप्त होती है। बहुत छोटी सी क्लास थी, बहुत बेसिक थी क्लास थी बेटा। मिलते हैं अपन इस क्वेश्चन के, इस चैप्टर के ढेर सारे क्वेश्चंस के भंडार के साथ, ठीक है। तो तब तक के लिए ध्यान रखिएगा, मस्त रहिएगा, मजे में रहिएगा, खुश रहिएगा। और लास्ट वाला जो लेक्चर होने वाला है ना चैप्टर का, इसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करने वाले हैं। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, ध्यान रखिएगा, मजे में रहिएगा, खुश रहिएगा, टाटा बाय बाय।